जब अपने में प्रामानिक्ता नहीं होती है तो कमजोर होते हैं अंदर से जब व्यक्ति अंदर से मजबूत होता है उनकी छेतना का जो अभिव्यक्ति है वो प्रामानिक्ता है वो सहजता है वो सरलता है यह सब कहीं लिखा हुआ नहीं आप बैठके सोचो ना आप बैठके सो खराब होता रहा है मगर आप जीवन के सत्य पर नजर डालोगे मैं कौन हूँ ये क्या है मुझे में कमजोरी किस बात की लग रही है तो भी कहें मेरी मन में ये इच्छा है ये इच्छा है अब बहुत ये इच्छा तो जब दान्त है तो बदाम नहीं मिला बदाम हो तो दान्त चली गए दाम बदाम कहो मुंपली कहो दान्त मजबूत है तो मुंपली हाथ में नहीं लगी और मुंपली हाथ में लगी तो दान्त नहीं बेदान्त हो गए थे तब तक ऐसे भी होता है भाई मगर हम इन सबसे बड़े हैं ये समझ में आते हैं दिरिश्टी विशाल होते ही इच्छाएं बुरी नहीं है मगर इच्छाएं तुमसे बड़े हो जाएं तो तुम मुसीबत में हो जाते हो इच्छा दुकों का कारण है ये भगवान बुद्ध ने कहा है वो कब जब इच्छाएं तुमसे बड़े हो जाते हैं तब वो दुक लाती है नहीं तो अच्छी इच्छाएं तो उड़ती हैं मन में संकल्प तो कहीं उड़ते हैं पेड लगाएं घर को सुंदर रखें सड़क को सुंदर रखें हमारे शहर को सुन्दर बनाएं सब मिल जुल के रहें साहित्यकला अनृत्तीन सब में रुची लें ये सब भी इच्छाएं हैं सबी इच्छाएं दुखदाई ऐसा मत समझना जब इच्छाएं हमसे प्रबल हो जाते हैं तब दुखदाई होते हैं और हमारे अधीन रहते हैं तब कोई दिक्कत नहीं और कम हो तो अच्छा है कम इच्छाएं हो तो नहीं तो इसकी सिलसिला है तो बढ़ती चाहती है कुछ अच्छा काम करते हैं तो और अच्छा काम करने का मन होता है कोई बुरी बात नहीं, अच्छा है, करें मगर काम नहीं हो तो बैठ के रोने लग गए, ये ठेक नहीं है यहां मार काओ इसलिए हमारे कावत है ना, अच्छा कर और कोई में डाल क्या हूं मैं ये भी स्मरण मत करो इसे भी दुखी हो जाओगे मैंने यह इसा इतना किया, इतना किया, क्या इतना किया, क्या, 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 क् कुछ गलत करके कुछ अच्छा काम करने से बुरा काम करने से तुम अपने आपको रोक पाए नहीं तो कुछ गलत कर बैढ़ते थे यह तो ऐसा समझो अच्छा हो भई मुझे एक मौका मिला अच्छा काम करने का तकि मैंने कुछ गलत नहीं करें जीवन में और मैंने गलत कभी नहीं किया इसका गरोने करना चाहिए इसका ठीक है स्वाभिमान रहना चाहिए मगर वो यह नहीं सोचो कि मैं ही पवित्र हूँ सारे सब को यह पवित्र लगेंगे फिर ऐसा नहीं फिर उसी से भी हम परिशान हो जाते हैं है न मैं ठीक हूँ बाकी सब गलत है यह बहुत नाजूक बैलन्स है क्या? मैं ठीक हूँ और लोग भी ठीक हैं यह समझना जब भी हमको लगता मैं ठीक हूँ उसका आधार यदि दूसरे गलत हैं होता है तो मैं ठीक नहीं होता तब और सब गलत है मैं ठीक हूँ जैसे ये ठीक नहीं होता वैसे ही सबी ठीक है मैं ही गलत हूँ ये भी ठीक नहीं होता ये उसी बात की शीर्शासन है सब कोई ठीक है मैं ही नायक हूँ मैं हैसा ही हूँ पहले सी जो भी काम करता हूं सब चोपटो जाता है मेरा नसीबी कुछ ऐसा है मुझे कोई प्यार ने करता मैं मर जाओं, मर जाता तो अच्छा उसके लिए भागी नहीं है मरने की चार बार चेश्टा करता हूं तब भी नहीं हो पाता है आजी सुबह एक ऐसा व्यक्ति का फोन आगा मेरे पास चार बार कोशिच क्या मैंने आत्मत्य करने कोई नहीं पारा आशिरवाद दीजे में जल्दी अपने आपको समाथ कर लो देखें, क्या क्या आशिरवाद मांगते भी यह वही बात है, सब कोई ठीक है, मैं ठीक नहीं हूँ वही बात है, मैं ही ठीक हूँ, बाकी कोई ठीक नहीं है मैं भी ठीक हूँ, और भी सब लोगों का भी, अपने अपने धंग से सब ठीक है और सब को ठीक टाक रखने वाला एक है बस विश्राम करो मैं उनको सिखाता हूँ कुछ यह मैं जाना सिखाने सबक सिखाएंगे क्रोध में तुम किसी को कुछ सिखा नहीं पाऊगे सबक सिखाने वाले कभी किसी को कभी आज तक सिखाने पाए ना सुधार पाएं उनको ना वो सुधरे किसी को सुधार नहीं तो उसके लिए बहुत करुणा चाहिए बहुत पेशिस चाहिए गाली गलो सुनने के लिए तैयारी होनी चाहिए तुमारी अपनी क्यों जिसको सुधार नहीं जाते हो वो ही गाली देगा वो ही गाली देते हैं तो वो सब हमारे अभीतर इतना करुणा है, सहन शीलता होती है, तो किसी को सिखाने जाओ, नहीं तो भगवान बरोसी छोड़ दो उनको, भगवान सिखाएगी और तो महाराम से बैठो, अपना काम देखो, अपना सीखो, हमें क्या करना चाहे, क्या ने करना चाहे, इतना जान लगना चाहे, लेकि इस देश में ऐसी ऐसी बाती कह गए है, क्या बता है, अद्बुत, प्रे दुर्जनम प्रतमम वंदे, सुजनम तदनंतरम, जो गलत काम करता है, उसको पहले नमशकार करो, क्यों, वो अपना आप खुद अपने आप गढ़े में गिरते हुए, तुमको कुछ सिखारा भई, कितना त्याग किया उसने, सजन तो अपने अच्छे मार्ग पर चलते गए, उनके पगचिन तुमको मिल गया, तो पीछे पीछे जाने लगे, महर दुर्जन जो है, वो गिर के तुमको बता रहे भई, ऐसा मत कर, देखो मैं क्या हूँ, भुगत रहा तुमक कर, इसलिए वो भी पूजनी, मने उनको भी नमशकार कर, मने इसका मतलब क्या है, तेरा मन को खाली कर दो, यह उपर की जो मनदिल है, इसको बिना किराय के किसी के हवाले मत कर बैठ ला, कि हमारे उपर के मनदिल में कोई किराय कर बैठ जाता है, किरायदार किराय भी नहीं देता खाली भी नहीं करता परिशान करते रहते है दिन रात परिशान करते है आप परिशान होते रहते हो ठीक है ना और दिये हमीने चाबी ताला उनको सुप दे रहे है आई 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 बैठी है मेरे दिमाई को अंदर आई निकालो अपना घर अपने पास रख को खाली करो किरायदार को यही साधना साधना क्या है जो हम अंजाने में सब किरायदारों को बसा रखे हैं उनको हाथ पाऊं जोड करके बोलते हैं खाली करो वही चलिए आप चलिए हमें चाहिए दोनों जगे हमारा परिवार बड़ा हो गया, ओपर नीचे हमी को चाहिए ये कहना यही साधना का लक्ष अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक के साथ कमेंट और शेर करना ना भूले इससे जुड़े अन्य वीडियों के लिए इस चानल को सब्सक्राइब अवश्य करें